अकेले चलना सीख लो जरूरी नहीं जो आज तुम्हारे साथ है वो कल भी तुम्हारे साथ रहे अपने आप से मुकाबला करते जाओ बहां कोई भी रिस्क नहीं है हारे तब भी आपको जीत है और जीते तब भी हमेशा दूसरों की सफलता के बारे में जानने के बजाए खुद की सफलता पर काम करना चाहिए जिन्दगी में एक बात तो तय है कि जिन्दगी में तय कुछ भी नहीं है कड़ी से कड़ी जोड़ते जाओ तो जन्जीर बन जाती है, मेहंत पे मेहंत करो तो तकदीर बन जाती है जब लोग आपका मुकाबला नहीं कर पाते तो वो आपसे नफरक करने लग जाते है पीपल के पत्तों जैसा मत बनिये जो वक्त आने पर सूख कर गिर जाते है बनना है तो मेहती के पत्तों जैसा बनिये, जो पिस कर भी दूसरों की जिन्दगी में रन भर देते है मजबूत होने का मजा ही तभी है, जब पूरी दुनिया कमजोर कर देने पर तुली हो आपकी यात्रा जितनी कठिन होगी, आप उतने ही मजबूत होते जाएंगे अच्छी किताबें और अच्छे लोग तुरंट समझ में नहीं आते, पहले उन्हें अच्छे से पढ़ना पड़ता है अकेले चलना सीख लो, जरूरी नहीं कि जो आज तुम्हारे साथ है, वो कल भी तुम्हारे साथ रहेगा खुश रहा करो उनके लिए, जो तुम्हें खुश नहीं देखना चाहते सबसे ज्यादा गरीब तो वो है जनाब, जिसकी खुशिया ही दूसरों की मर्जी पर निर्भर है, सफर में धूप भी तो होगी, साथ चल सको तो चलो बहुत आसान है किसी गरीब को खुश करना, उसे महेंगे तोफ़े नहीं बस थोड़ा सा प्यार चाहिए जीवन में ज्यादा रिष्टे होना जरूरी नहीं है, लेकिन जो रिष्टे हैं उसमें जीवन होना जरूरी है इतनी भी जल्दी क्या है मन्जिल की, चलो कुछ सफर के भी मजे लेते हैं बात जरूरत की हो, तो जुबान सब की मीठी हो जाती है खुश होना हो तो बेवज हो जाये साहब, वजह आजकल बहुत महेंगी हो गई है थोड़ा सबर रखो अभी इंतेहान जारी है, वक्त खुद कहेगा चल अब तेरी बारी है मजबूरी देर तक जगाती है, जिम्मेदारी जल्दी उठा देती है परायों को अपना बनाना सबसे आसान काम है, अपनों को अपना बनाए रखना सबसे मुश्किल काम है कुछ लोग सिर्फ लोग नहीं, जिन्दगी होते हैं हमारी सब को पता है कर्म अपने अपने गंगा में युही भीड नहीं होती एक मिनट में जिन्दगी नहीं बदलती पर, एक मिनट सोच कर किया फैसला पूरी जिन्दगी बदल देता है जिन्दगी अपने आपको ढूंदने का नाम नहीं है, बलकि जिन्दगी अपने आपको बनाने का नाम है तुम भले ही मुस्कुराओं बच्चों के साथ, लेकिन बच्चों जैसा मुस्कुराना आसान नहीं होता लोगों को खोने से मत दरो, दरो इस बात से की लोगों का दिल रखते-रखते तुम खुद को ना खो दो जिन्दगी किसी के लिए नहीं रुपती, बस जीने की वजह बदल जाती है लोगों ने मेरे में इतनी कमिया निकाल दी कि खूबियों के सिवा मेरे पास कुछ बचा ही नहीं किसी के साथ प्यार से मजाक जरूर करना, मगर कभी किसी के साथ मजाक से प्यार ना करना हाँ लड़की धोखा भी देती है, जब बात उसकी इज़द पर आ जाती है दूसरों पे मरने से अच्छा है, खुद के लिए जिया करो, अब कटेगी जिन्दगी सुकून से, अब हम भी मतलबी हो गए है कभी कभी सिर्फ एक गलती से हमारी पूरी जिन्दगी बदल जाती है, उनके आसों में हीरे से भी ज्यादा चमक होती है जो दूसरों के लिए रोते हैं, बहुत गजब नजारा है इस अजीब दुनिया का, लोग सब कुछ बटोरते हैं, खाली हाथ जाने के लिए अजीब दास्ता है जिन्दगी की, जीट जाओ तो कई अपने छूट जाते हैं, और हार जाओ तो अपने ही छोड़ जाते हैं जिन लोगों को पढ़ने की आदत है, वह अपने जीवन में कभी अकेले नहीं हो सकते पलट कर जवाब देना बेशक गलत बात है, लेकिन सुनते रहो तो लोग बोलने की हदे भूल जाते हैं उलजी शाम को पाने की जिद न करो, जो ना हो अपना उसे पाने की जिद न करो मार देते हैं वो लोग दोस्तों, जो साथ में होते हैं मगर साथ नहीं देते मजाक और पैसा काफी सोच समझ कर उडाना चाहिए मर्द के अलफाज जूठे हो सकते हैं, लेकिन आसु कभी नहीं दोस्त सोच समझ कर रखना चाहिए साहब, कुछ लोग दोस्ती के नाम पर आस्तीन के साथ निकलते हैं दम तोड देती हैं माम बाप की ममता, जब बच्चे कहते हैं, तुमने हमारे लिए किया ही क्या है, इनसान की गलतिया माफ की जा सकती है, चाला किया और धोखे बाजी कभी नहीं मुसाफिर ने कहा कि रास्ते अब मन्जिल तक पहुचाते नहीं, रास्ता बोल पड़ा की मुसाफिर भी अब पहले जैसे मिलते कहा है खाली पड़ा है मेरे पडोस का मैदान, एक मोबाइल बच्चों की गेन चुरा ले गया तारों को गिनते गिनते, अक्सर चान को खो देते हैं लोग हार से डर जाने से अच्छा है, जीत की कोशिश में मर जाना दूसरा मौका मतलब फिर से धोखा, कतार में खड़े है, खरीदने वाले, शुक्र है, मुस्कान नहीं बिक्ती भीड के खौफ से फिर घर की तरफ लोट आया, घर से जब शहर में तनहाई के डर से निकला हर जंग में बेकौफ लड़ो, डर कर जियोगे तो मर जाओगे काम्याभी कभी बड़ी नहीं होती, पाने वाले हमेशा बड़े होते हैं उसे खिलोनों से बढ़ कर है, फिक्र रोटी की हमारे दौर का बच्चा जनम से बूढ़ा है पिता का मौन यदी सुन सको तो फिर दुनिया के ताने सुनने की नौबत नहीं आएगी बहतरिन दिनों के लिए बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है, जीत सिर्फ उसी की होती है, जिसे हारने का डर नहीं होता अच्छे उतने बनो जितने में बेवकूफ ना लगो, वरना दुनिया फाइदा उठाती है, वो अलग और मजा लेती है वो अलग कभी किसी से इतनी उम्मीद मत रखना, कि उम्मीद के साथ खुद भी तूट जाओ, काश वो बचपन के दिन वापिस आ जाए दिल की बात साफ साफ बोल देनी चाहिए, क्यूंकि सच बोलने से फैंसले होते हैं, और जूट से फांसले लोग सबर कर रहे हैं, कबर तक जाने को, साथगी का ज्यान सभी देते हैं, पर मरते सब चहरे पर ही है, खुद को इतना काबिल बना लो, कि उसको एहसास नहीं पच्चतावा हो मोह कत्म होते ही खोने का डर भी निकल जाता है, चाहे दौलत हो, वस्तु हो, रिष्टा हो या जिन्दगी हो बहुत ही खुशनसीब होती है वो मा जिसकी पहली आुलाद बेटी होती है जिन्दगी में यू तो बहुत लोग होते हैं पर वो लोग सबसे अलग होते हैं जो किसमत में नहीं होते जो सबर के साथ इंतजार करना जानते हैं, उनके पास हर चीज किसी न किसी तरीके से पहुँच जाती है हमेशा दूसरों का साथ दे, पता नहीं ये पुन्य कब आपका साथ दे जाए किसी की अच्छाए का इतना भी फाइदा मत उठाओ की, वो बुरा बनने के लिए मजबूर बन जाए खुद की जान खत्रे में डाल कर हमें बचाता है, वो डॉक्टर है साहब हार कहा मानता है किसी इनसान को पत्थर समझ कर ठोकर मत मारे, बल्कि उसे तराश कर देखे शायद वो हिरा हो जब की एकता देखी लोगों की जमाने में, जिन्दगा लोगों को गिराने में और मुर्दा लोगों को उठाने में जब कोई नजर अंदाज करें, तो नजर आना ही छोड़ दो, कुछ चीजें अकड़ की वजह से नहीं, आत्म सम्मान के लिए भी छोड़नी पड़ती है देखा है, जिन्दगी को कुछ इतना करीब से, चहरे तमाम लगने लगे हैं, अजीब से बहुत मुश्किल भी तो नहीं जिन्दगी का सच समझना, जिस तराज उपर दूसरों को तॉलते हैं, आप बस खुद बैठ कर देखिए सारी उम्र अधुरा रहा में, जब सास रुकी लोग कहते हैं, पूरा हो गया कड़वा सच जो अंदर से मर जाते हैं न, वही दूसरों को जीना सिखाते हैं जिन्दगी तो आज भी बहुत सस्ती है, बस जीने के धंग महने हो गए हैं, इस साल खुद को भी एक गिफ्ट देना, जिसे आपकी परवाह नहीं उसे छोड़ देना, ताश का जोकर और अपनों की ठोकर अकसर जिन्दगी की बाजी घुमा देते हैं चलिए जिन्दगी का जश्न कुछ इस तरह मनाते हैं, कुछ अच्छा याद रखते हैं, और कुछ बुरा भूल जाते हैं अगर कोई तुम्हें अपनी तकलीफ बताए, तो उस से अच्छे से पेश आओ, क्योंकि आप सिर्फ सुन रहे हो और वो महसूस कर रहा है आपका कुछ दिनों का टाइम पास, किसी की रियल स्माइल छीन सकता है, गरीबों का घर भी बिमिसाल है, छोटा है मगर इज़गदार है, अगर तुम अपनी बहन के लिए शेर हो, तो दूसरों की बहन के लिए कुट्ता मत बना करूँ सिर्फ अपनी मन्जिल के लिए महनत करो, ये लोग जो तुम्हें खोएंगे यकीन मानो बहुत रोएंगे, आपके जैसी जिन्दगी जीना, बहुत लोगों का सपना है, इत्तेफाक नहीं यों मिलना राहों पर, हर मोर पर एक मकसद साथ होता है, तुम्हारे अपने ही दु जरा उनसे आगे तो निकल कर तो देखो, बात बात पे रोदेने वाले दिल के बहुत मासूम होते हैं, ए जिन्दगी तु अपनी रफ्तार पेना इत्रा, जो रोक ली मैने अपनी सासें तो तू भी चल ना पाएगी, अपने अंदर के बच्चे को हमेशा जिन्दा रखिये हद से ज्यादा समझदारी जीवन को बोरिंग कर देती हैं, अपना सिर्फ वो है जो किसी और के लिए तुम्हें नजरंदाज ना करें, उम्र चाहे कोई भी हो, जिन्दगी रोज कोई न कोई सबक जरूर सिखाती है, सेलफी ने जूठा ही सही, लोगों को मुस्कुराना सी खा दिया है, अपनी खुशियों की चाबी किसी को ना देना, लोग अकसर दूसरों का सामान खो देते हैं, सबसे पहले उस इनसान को खुश कीजिए, जिसे आप रोज आइने में देखते हैं, उस इनसान का साथ छोड़ देना चाहिए, जिसे आपकी कोई कदर नहीं है, कई बार जज को भी वकील करने पड़ जाते हैं, पता होंगे तुम्हें पहाडों की उंचाई के ना, पर कभी उन पर चड़कर अपने हौस ले भी मान, कुछ लड़के ऐसे भी होते हैं, जो दिल से प्यार करते हैं, जिस्म से नहीं, गरीब बच्चे जब भी नींद में आते होंगे, तै मानिये उन्हें ख्वाब रोटी के ही आते होंगे, अच्छे सभी होते हैं यहां, बस पहचान सिर्फ बुरे वक्त में होती है, दुख की बात ये है कि वक्त बहुत कम है, कुशी की बात ये है कि अभी भी वक्त है, सही वक्त के इंतजार में सब गलत हो जा बदलने की हो, वह कभी किसी का नहीं हो सकता, चाहे वह समय हो या फिर इंसान. जो तुम्हें सच में चाहेगा, वो तुमसे कुछ नहीं चाहेगा, हकीकत ये भी है, तेरी ये जिंदगी, तु इसकी, उसकी, किसी की नहीं, जब वक्त अच्छा होता है, तब नफरत करने वाले भी चाहने लगते हैं, और वक्त बुरा होता है, तब चाहने वाले भी नफरत करने लगते हैं समझदार लड़की अमीरों के पीछे नहीं भागती बलकि खुद अमीर बनने की पूरी कोशिश करती है तुम चलने का होंसला तो करो दिशाय बहुत है काटों की फिक्र मत करो तुम्हारे साथ दुआय बहुत है दूर देखने के चक्कर में बहुत कुछ करीब से गुजर रहा है औरत पर हाथ उठाना मरदानगी नहीं बलकि औरत पर उठने वाले हाथ को रोकना मरदानगी है सिह बनो सिनहासन की चिंता मत करो आप जहां बैठोगे वही सिनहासन हो जाएगा उम्मीद है तो लड़ रहे है वरना मन तो कब का तूट चुका है कदर कर लो उनकी जो तुमसे बिना मतलब की चाहत रखते हैं वरना दुनिया में ख्याल रखने वाले कम और अत्लीफ देने वाले ज्यादा होते हैं गिद्ध भी कहीं चले गए लगता है उन्होंने देख लिया की इनसान हमसे अच्छा नोचता है बहुत से लोग सोचते और बोलते भी बहुत है लेकिन जब करने का समयाता है तो पीछे हट जाते हैं खोकर मैंने बहुत कुछ पाया है एठोकर तूने बहुत कुछ सिखाया है लोग साथ इसलिए नहीं रहते की वो भूल जाते हैं पर इसलिए रहते हैं की वो माफ कर देते हैं औरत को कम अकल का ताना देने वाले इसकी चंद अदाओं पर ही अपनी अकल खो बैठते हैं दुनिया में हर कोई एक दुसरे से जड़ रहे हैं फिर भी कमबक्त इतनी ठंड क्यों पड़ रही है भाई सब कुछ मिल जाएं तो जीने का क्या मजा जीने के लिए एक की कमी भी जरूरी है ना हक दो इतना की तकलीफ हो तुम है ना वक्त दो इतना की गुरुर हो उन्हें महबत करने में ओरत से कोई जीत नहीं सकता और नफरत करने में ओरत को कोई हरा नहीं सकता जमीर बेचकर अमीर बनना इससे तो बहतर है फकीर रहना तुम गरदन उठाकर भी जी सकते हो बस एक दिन मोबाइल घर पर भूल जाना आज भी अगर आप दूसरों की खुशियों में खुश होते हो, यकीन मानो मेरे दोस्त की आप बहुत अच्छे इनसान हो, थोड़ा डूबूंगा मगर मैं फिर तैर आउंगा, ए जिन्दगी तू देख मैं फिर जिप जाउंगा अगर आप किसी को दुखी करते हो, तो समझ लेना, सब कुछ आपको ब्यास के साथ वापिस मिलेगा, वसीयते अपने नाम लिखवा लेने से कुछ नहीं होता, ये तो उडान तय करेगी की आसमान किसका है ज्यादा दूर तक देखने की चाहत में, बहुत कुछ पास से गुजर जाता है इंसीब, जरा एक बात तो बता, क्या सब को आजमाते हो या बस मेरे साथ ही दुश्मनी है जो लोग अच्छे वक्त में बड़ा भाव खाते हैं, वो लोग बुरे वक्त में बड़ा पाव खाते हैं ये दुनिया अक्सर उन्हें सस्ते में लूट लेती है, खुद की कीमत का जिन्हें अंदाजा नहीं होता अपने गुनाहों पर सौ परदे डाल कर हर शक्स कहता है कि जमाना खराब है, जो मिली है जिन्दगी उसे खुल के जियो क्या पता ये कल फिर हो ना हो, सिर्फ खुद को ढूढ़ना है, बाकी सब तो गूगल पर है, जो सब का होने का दावा और दिखावा करता है यकीन मानिये वो किसी का नहीं होता, जिन्दगी में यूँ तो बहुत लोग होते हैं, पर वो लोग सबसे अलग होते हैं, जो किस्मत में नहीं होते, बहुत गुरुर्था छट को छट होने का, मन्जिल और बनी छट फर्ष हो गई, बहुत बदनसीब होते हैं वो लोग जो दिल में उतरने के बाद दिल से उतर जाते हैं गरीब बच्चे जब भी नींद में मुस्कुराते होंगे, तै मानिये उन्हें ख्वाब रोटी के ही आते होंगे, दिल के सच्चे लोग जीवन में अकेले रह जाते हैं, लेकिन ऐसे लोगों का साथ भगवान जरूर देते हैं एक वक्त के बाद जिन्दगी में किसी से कोई शिकायत नहीं रहती, किरायदार है सब यहां, लेकिन फिर भी किरदार में अकड़ बहुत है अगर कोई तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता है, इसका मतलब ये नहीं कि तुम उससे कुछ भी करवालो, जरूरी नहीं कि जिनमें सासे ना हो वही मुर्दा है जिनमें इंसानियत नहीं है, वो भी तो मुर्दा है, जो लोग किसी सच्चे व्यक्ती का दिल तोड, किसी तीसरे के पास खुशी ढूंडने जाते हैं, वो अक्सर धोखा ही खाते हैं, थाम लो हाथ उसका जो तुमसे प्यार करें, ये जिन्दगी ठहरेगी नहीं गुजर जा वाले भी होते हैं, खुद की जान खत्रे में डाल कर हमें बचाता है, वो डॉक्तर है साहब हार कहा मानता है, दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, एक जो दुसरों का नाम याद रखते हैं, और दुसरा जिसका नाम दुसरे याद रखते हैं, जिन्दगी को इतनी गंभ कि नहीं होती जनाब, कुछ सपने भी बहुत महेने होते हैं। किसी की आदत लगने में वक्त नहीं लगता, मगर आदत कत्म करने में जिन्दगी गुजर जाती है। मैखाने से बढ़कर कोई। पत्जड में तो सिर्फ पत्ते गिरते हैं, नजरों से गिरने का कोई मौसम नहीं होता, काश मैं लौट जाओ बच्पन की उन गलियों में, जहां ना कोई जरूरत थी और ना कोई जरूरी था। कटी हुई टहनिया कहां छाव देती है, हद से ज्यादा उम्मीदें हमेशा घाव देती है। गरीब की हाई किसी को नहीं चाहिए, और अमीर की हाई सब को पसंद है, अक्सर अपनों की चाला किया ही, बेवकूफों को भी समझदार बना देती है, वक्त वक्त की बात है, कोई कह जाता है, तो कोई सह जाता है, तीन शब्दों में मैंने जिन्दगी में जो कुछ भी उसका सार दे सकता हूँ, जिन्दगी चलती जाएगी, ब्लॉक नहीं इग्नोर करना सीखो, वरना तुम्हारी काम्याबी कैसे देखेंगे वो लोग, परवा कोई नहीं करता, बक्वास सब करते हैं, चीजें अक्सर इतनी उलजी हुई नहीं होती साहब, जितना हम उन्हें बना देते हैं। काटों पर गुजार देते हैं सारी जिन्दगी, कौन कहता है कि फूलों को कोई गम नहीं होता, जूट इसलिए बिक जाता है क्योंकि सच को खरीदने की सब की आउकात नहीं होती, जिन्हें आप से तालुक रखना मुश्किल हो रहा हो, बहतरीन है कि उनकी मुश्किल आसान कर दो, मार देते हैं, वो लोग, दोस्तों, जो साथ में होते हैं मगर साथ नहीं देते, दिल छोटा नहीं करते, जो गया समझो वो मर गया, जैसे हो वैसे ही रहा करो, क्योंकि ओरिजनल की कीमत कौपी से जयादा होती है, कौन चला गया, ये इंपोर्टेंट नहीं है, कौन उसी से बांध के बैठे हैं, हम सारी उम्मीदें, वो जिंदगी जो किसी से वफा नहीं करती, आपकी बुराई वो ही करता है जो आपकी बराबरी नहीं कर सकता कुछ लोग रेट की तरह होते हैं, आज यहां तो कल वहां, आपकी जिंदगी आपके हाथ में है किसी और का इंतजार मत करो, नादान इनसान ही जीवन का आनंद लेता है, ज्यादा होशियार तो हमेशा उल्जा हुआ हुआ रहता है। अगर दो लोग लड़कर भी एक दुसरे के साथ रहते हैं, तो उसका मतलब ये हुआ की दोनों बहुत प्यार करते हैं, बचपन वाला रविवार और बचपन वाली वो दिवाली अब नहीं आती साहब कमाल होते हैं, वो लोग जो अपना सब कुछ हो कर भी दूसरों को खुश रखते हैं, पढ़ जाती हैं उनकी आदत जो मुश्किलों में करीब होते हैं, सच ही कहा है किसीने की ये सहारे भी अजीब होते हैं, जिनसे कोई उम्मीद नहीं होती, अक्सर वही लोग बुरे वक्त में साथ निभा जाते हैं, माबाप की सेवा से बढ़ कर, और कुछ नही इस दुनिया में, हर कोई मा की महबबत की बात करता है, लेकिन बाप की कुर्बानिया का कोई जिक्र नहीं करता, घर के चूलहे को भरम है कि वो पालता है, हमें, प्यार तो मा की हथेली से चुराती है, रोटिया सुकून चाहते हो, तो मकानों पर नहीं, इनसानों पर देश का राजा जब प्रजा से मदद मांगे, तब समझ लेना देश बड़े संकट में हैं। आप किसी को तब तक नहीं समझा सकते, जब तक सामने वाला समझना नहीं चाहता हो। की भी रही होगी, जिन्दगी भर याद रहता है, मुश्किल में साथ देने वाला और मुश्किल में साथ चोरने वाला, जोपडी में ही ठीक हूँ साहब, महलों की तनहाई बड़ा सताती है, मर्ग की सबसे बड़ी बदसूर्ती उसकी खाली जेब होती है, किस्मत और लड़क धोखा तो देती है, पर जब साथ देती है, तो जिन्दगी बना देती है, मोह कत्म होते ही खोने का दर भी निकल जाता है, चाहे दौलत हो, वस्तु हो, रिष्टा हो या जिन्दगी हो, जिन्दगी की बेंक में जब प्यार का बेलेंस कम हो जाता है, तब हंसी खुशी और म पुसकान के चेक बाउंस होने लगते हैं। पुसकान के चेक बाउंस होने लगते हैं। जब तक तेरे पास पैसा है, तब तक दुनिया बोलेगी भाई कैसा है, ज्यादा कुछ नहीं बदलता। उम्र बढ़ने के साथ बचपन की जिद समझोतों में बदल जाती है। इंसान जितना अकेला रहता है, उतना ही खुश रहता है। मिलेगी परिंदों को मनजिल ये उनके पर बोलते हैं, रहते हैं कुछ लोग खामोश लेकिन उनके हुनर बोलते हैं। जिन्दगी में एक दूसरे के जैसा होना जरूरी नहीं, बलकि एक दूसरे के लिए होना जरूरी होता है। जियो तो कुछ ऐसा जियो, की बाप को लगे मैंने एक शेर पाला है। हाथ उतना ही कसकर पकड़ना किसी का, जितनी दूर पकड़कर साथ चल सको। जिन्दगी का एक उसूल यही है, कि वो भी एक दिन रोता है, जो दूसरों को रुलाता है। बहुत गजब नजारा है इस अजीब दुनिया का, लोग सब कुछ बटोरते हैं, खाली हाथ जाने के लिए, हाथ से जन्नक की चावी छुट जाएगी, मा अगर एक पल के लिए भी रूट जाएगी, मतलब की खामोशी बहतर है, बेंतलब की बातों से आधी जिन्दगी एक दुसरे को निचा दिखाना, जिन्दगी में बेशक हर मौके का फायदा उठाओ, मगर किसी के प्रेम और विश्वास का नहीं, नमक होना चाहिए स्वात अनुसार और अकड होनी चाहिए औकात अनुसार, मन में उतरना और मन से उतरना, केवल आपके स्वभाव पर निर एक भाती है, क्योंकि अच्छी बातें देव से समझहाती है, जहां खुद को साबित करना पड़े, वहां समझ लेना तुम्हारी कोई इज़त नहीं है, शराफत का जमाना नहीं है, जनाब माफी मांग लो तो कमजोर समझ लेते हैं, लोग पहला धोखा माफ करोगे, तो मिलेगा ही न, उस इनसान का साथ छोड देना चाहिए, जिसे आपकी कोई कदर नहीं है, जिन्दगी की परीक्षा में कोई अंक नहीं होते, कोई आपको दिल से याद करे तो समझ लीजिये पास हो गए, आजकल की नादानी भी सच में बिमिसाल है, अंधेरा दिल में है, और लोग दिये मंदिरों में जलाते हैं, मजबूरिया ला खड़ा करती है, ऐसे मोर पर इनसान बुराईया अपना लेता है, अच्छाया छोड कर किसी में कोई कमी दिखाई दे तो उससे बात करें, लेकिन हर कोई में कमी दिखाई दे तो फिर खुद से बात करें, बस इतनी सी इसी बात समंदर को खल गई, एक काग्स की नाव मुझ पे कैसे चल गई, बहुत मुश्किल है समझना जिन्दगी को, जब से मिली है, हर पल बदर रही है। जमीर का पता जरूर है, आप कुछ भी कहोजनाब कभी गुनाह से पहले और कभी गुनाह के बाद बहुत धोखा मिलता है उन लोगों को जो दिल के साफ हुआ करते हैं, कोई क्यों चला गया ये जरूरी नहीं है, क्या सीखा कर गया ये जरूरी है। जहां तक रास्ता दिख रहा है, वहां तक तो चलिए, आगे का रास्ता वहां पहुँचने के बाद दिखेगा। जिस तरह केवल बलका होना आपको कुरुष नहीं बनाता। ठीक वैसे ही केवल सौंदर्य आपको स्त्री नहीं बनाता, अपने अंदर के बच्चे को हमेशा जिन्दा रखिए। हद से ज्यादा समझदारी जीवन को नीरस बना देती है, जो व्यक्ति खुद को कंट्रोल कर सकता है, वो जिन्दगी में कुछ भी कर सकता है। अगर कोई तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता है, इसका मतलब ये नहीं कि तुम उससे कुछ भी करवालो, ये तो समय समय की बात है, समय जिसका साथ देता है, वो बड़े-बड़े को मात देता है, कार्य की अधिकता मनुष्य को नहीं मारती, बलकी चिन्ता मारती है। अपनी परिशानियों से भागना, एक ऐसी रेस है, जो तुम कभी जीत नहीं सकते, अंदास ताकत का लगाया जा सकता है, किसी के होंसलों का नहीं, मेरे स्टेटस देख के ही लोग मर जाते हैं, अगर ऑनलाइन मिल गया, तो क्या हाल होगा? कहानी खत्म हो, तो कुछ ऐसे खत्म हो, की लोग रोने लगे तालिया बजाते बजाते, ये लोग कुछ तो कहेंगे, बरना ये जिन्दा कैसे रहेंगे, वो जो समझे थे तमाशा होगा, मैंने चुप रहकर बाजी पलट दी, गुरुर किस बात का करें साहब? आज मिट्टी के उपर, तो कल मिट्टी के नीचे, पढ़ जाती है, उनकी आदत जो मुश्किलों में करीब होते हैं, सची, कहा है, किसीने की ये सहारे भी अजीब होते हैं, लोगों की परवाह करना छोर दो, जिन्दगी खुद ही खुबसूरत हो जाएगी, थाम लो हाथ उसका जो तुमसे प्यार करें, ये जिन्दगी ठहरेगी नहीं गुजर जाएगी, उलजी शाम को पाने की जिद न करो, जो ना हो अपना उसे पाने की जिद न करो, बुरे लोगों की एक बात तो अच्छी है, वो अच्छा होने का दिखावा कभी नहीं करते, अकड होती त सोच भले नहीं रखो, लेकिन संसकार पुराने ही अच्छे है, जब तक सही इनसान नहीं मिल जाता, तब तक अकेला रहना ही बहतर होता है, मुझसे नाराज है, तो छोड़ दे मुझको ए जिन्दगी, मुझे रोज रोज तमाशा न बनाया कर, किसी से नाराजगी इतनी भी गहरी ना करे की, भविश्य में समझोते की कोई गुंजाइश ही ना रहे, तुम तनहाई से क्यों घबराते हो, अकेले दुनिया में आये और अकेले ही जाना है, राजी रहा करो खुदा की रजा में, तुमसे भी मजबूर इनसान है, इस जहां में यू चहरे पर उदासी ना ओढ़िये साहब, वक्त तकलीफ का जरूर है, लेकिन कटेगा मुस्कुराने से ही, कभी किसी से इतना भी करीब मत हो जाओ, कि उसके चल तो बुरा मान जाते हैं, तरक्की होगी तो गिराने वाले भी होंगे, तुम बस तयार रहना दोस्त आजमाने वाले भी होंगे, जो व्यक्ति शक्ती ना होते हुए भी हार नहीं मानता, उसे दुनिया की कोई ताकत नहीं हरा सकती, किसी से सिर्फ इतना ही मिलो, जितना वो म मिलना चाहता है। अपने अस्तित्व वहत के लिए जरूर लड़े। भले ही आप कितने भी कमजोर क्यों ना हो श्मशान तेरा हिसाब बड़ा ही नेक है। गुफ्तगु करते रहिए थोड़ी थोड़ी सभी दोस्तों से। जाले लग जाते हैं अक्सर बंद मकानों में भी दोस्त दमदार मिले तो डगर जीवन की आसान होती। है दुश्मन दमदार मिले तो हिम्मत की पहेचान होती है। जिन्दगी एक सफर है आराम से चलते चलो उतार चड़ाव तो आते रहेंगे बस गेर बदलते रहो। कहते हैं कि वक्त सारे घाव भर देता है। पर सच तो यह है कि हम दर्द के साथ जीना सिख जाते हैं। इंतजार करना बंद करो। क्योंकि सही समय कभी नहीं आता। क्या किस्मत पाई है। रोटियों ने भी निवाला बनकर रहिसों ने आधी फैंक दी और गरीब ने आधी में जिन्दगी गुजार दी। सबत तो बहुत सिखाए तूने ए जिन्दगी। शुक्रिया तेरा की किसी का दिल दुखाना नहीं सिखाया। जो दिखाई देता वो हमेशा सच नहीं होता। कहीं धोखे में आखे है तो कहीं आखों में धोखा है। दो-चार नहीं मुझे सिर्फ एक दिखा दो, वो शक्स जो अंदर भी बाहर जैसा हो, इनसान को इनसान धोखा नहीं देता, बलकि वो उमीदे धोखा दे जाती है, जो वो दूसरों से रखता है. ये आग भी अजीब चीज है, सच बोलने से ही लग जाती है, खुद को गलत भी सही आदमी ही मान सकता है, कैसे खाओगे उनके हाथ की रोटिया, जब पैदा ही नहीं होने दोगे बेटिया, फ्वाहिशे तो मेरी छोटी-छोटी थी, पूरी नहुई तो बड़ी लगने लगी इंसान की बर्बादी का वक्त तब से शुरू हो जाता है, जब माबाप गुस्से और नाराजगी के खौफ से उसे अपनी जरूरत बताना छोड़ दे किसी लड़की को हाट करने से पहले, अपनी बहन की स्माइल को याद कर लेगा जिन्दगी में इतना भी अमीर मत हो जाना कि तुम दिल से फकीर हो जाओ यहां मजबूत से मजबूत लोहा तूट जाता है, कई जूठे इकठे हो तो सच्चा तूट जाता है ताकत के साथ नेक इरादे भी रखना, वरना ऐसा क्या था जो राबन हार गया इस दुनिया में यूँ तो कस्मे बहुत लोग खाते हैं, सिर्फ कुछ लोग ही दिल ओजान से निभाते हैं जिन्दगी बहुत कुछ देती है, अगर हमें लेना आता हो तो जिन्दगी है मेरे दोस्त यहां जोडने वाले भी मिलेंगे और तोरने वाले भी शराफत का जमाना नहीं है जनाब, माफी मांग लो तो कमजोर समझ लेते हैं, लोग जिन्दगी गुजरी यहां बड़ी नादानी में घर बनाते रहे हम बहते हुए पानी में तो प्रिय दर्शकों उम्मिद करता हूँ की आपको विडियो पसंद आया होगा और आप हमारे चैनल पर नए हो तो विडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे आपके एक लाइक से ही हमें प्रेना मिलती है और हम मोटिवेट होते हैं धन्यवाद